Okay, good afternoon kids. So आज का टॉपिक है fractions. ये हम लोग ने पहले भी क्लास में किया है, बट हम लोग इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट करेंगे जिसमें मैंने देखा है सबको थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, ठीक है, और आज हम लोग वो कन्फ्यूजन दूर करेंगे। Okay, before we start with the class, आपको रूल समझना है, आपको ये वीडियो दो बार देखना है। फर्स्ट टाइम आप ये पहले वीडियो पूरा प्रोसेस जितने भी स्टेप्स हैं उसको समझेंगे, उसके बाद नेक्स्ट टाइम जब आप वीडियो देखेंगे तब आपको ये चीज़ अपने नोटबुक्स में इसको लिखना है। बट लिखना कैसे है, आपको लिखना है इसको समझ के। You have to write it after you understand it properly. Okay, so let's start. So the topic is fractions. यहाँ पे आप हेडिंग देख सकते हैं। नाउ लेसन जो इसमें है, लेसन वन करके fractions के अंदर the topic which we are going to do is change mixed numbers into improper fractions. Okay, change mixed numbers into improper fractions. Okay, now let's start. First जब आप ये पढ़ेंगे तो आपको इसमें लगेगा कि मिक्स नंबर्स क्या होता है। So what is a mix number? Okay, आप हमेशा देखेंगे तो आपको मिक्स नंबर्स, आपको एक ऐसा नंबर दिखेगा जिसमें एक बड़ा सा नंबर हो होता है। ये बड़े से नंबर को हम लोग बोलते हैं whole number. We call this number as a whole number. Next यहाँ पे आपको एक नंबर दिखाई देगा, ये एक fraction है और इस fraction को हम लोग बोलते हैं improper fraction. Okay, next what is a improper fraction. जैसे मैंने आपको कहा था ये इम्प्रॉपर fraction होता है, तो ये भी एक अलग इम्प्रॉपर fraction है और इम्प्रॉपर fraction हमेशा ऐसे ही दिखेगा। Okay, now let's move to how to change mix number to improper fraction. Okay, now over here step one आपको करना है राइट द मिक्स fraction. आपको जैसे यहाँ पे जो आपको सम दिया होगा, या तो मैं आपको इस सेशन के बाद the sums which I give you, आपको फर्स्ट कभी भी मैथ्स में हम लोग को कुछ भी फर्स्ट स्टार्ट करने से पहले आप उस वो जो सम है उसको पहले यहाँ पे लिख लीजिए। ओके, सो हम लोग ने लिख लिया, यहाँ पे ये सम था, हम लोग ने इसको स्टेप वन में राइट द मिक्स fraction, हम लोग ने मिक्स fraction को यहाँ पे लिख लिया। Okay, now let's move to step two. Step two, multiply the whole number with the denominator. अब जैसे मैंने आपको लास्ट पेज में कहा था, होल नंबर होता है ये बड़ा नंबर, Okay, this is the whole number. Next, सबको पता है, हम लोग ने क्लास में भी ये किया था, this is called the denominator. Okay, this number जो हमेशा नीचे होता है नंबर के, इसको डिनोमिनेटर बोलते हैं। एंड I know काफ़ी लोग ने गेस कर लिया होगा, बट मैंने अभी तक यहाँ पे नहीं लिखा है। This number is called the, yes exactly, this number is called the numerator. Okay, so step 2 में आपको multiply the whole number with the denominator. ये जो होल नंबर है आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर के साथ। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, you can see over here, multiply 3 into 2 जो कि 6 होता है, 3 टू ज़ा 6। ये हम लोग का first step 2 complete. Now we move on to step 3। Step 3 simple, add the numerator to the product. Numerator जो ये वाला नंबर है, तो प्रोडक्ट वो होता है जब आप दो नंबर को मल्टीप्लाई करके जो मिलता है, तो 3 और 2 का प्रोडक्ट है 6। ओके, वैसे ही we come over here and we see 3 multiplied by 2, तो आप add the numerator to the product, तो ये प्रोडक्ट के साथ आप न्यूमरेटर ऐड करेंगे जो ये नंबर है। अब यहाँ पे देख सकते हैं 3 multiplied by 2 plus 1, so 3 to ज़ा 6 plus 1 equals to 7। Okay, understood. Now let's move to step 4। Okay, write this in improper fraction. जो हम लोग का फर्स्ट टास्क था, जो हम लोग का फर्स्ट काम था कि आप मिक्स fraction, अ, मिक्स नंबर को आप इम्प्रॉपर fraction में लिखेंगे। तो फाइनली वो कैसे करना है, हम लोग ने कर लिया 3 मल्टीप्लाइड बाय 2 प्लस 1, वो हो गया आपका 7। और हमेशा हम लोग को याद रखना है कि ऐसे समय जो यहाँ पे हम लोग का डिनोमिनेटर था, जो यहाँ पे हम लोग का डिनोमिनेटर था, जो सम के स्टार्टिंग से जो डिनोमिनेटर आ रहा है वो हमेशा सेम रहेगा और वही आपको डिनोमिनेटर यहाँ लिखना है एंड उसके बाद ये ही आपका आंसर रहेगा। Okay, very good. Now first time देखने के बाद सेकंड टाइम आप जब देखेंगे इसको, आप समझ के उसको अपने कॉपीज़ में नोट डाउन करें। Okay, after this, after understanding this, next we will do the sum, जिसकी मैं आपको वर्कशीट्स भेजूंगा ग्रुप पे। Okay, thank you.